धार्मिक मान्यताओं के अनुसार गुरुवार का दिन भगवान विश्नु को समर्पित है और इस दिन उनके साथ साथ तुलसी का भी विधिविधान से पूजन किया जाता है। हिन्दु धर्म में तुलसी को पूजनिय स्थान प्राप्थ है और इसलिए आपने हर घर में तुलसी को पौधा जरूर देखा होगा। गुरुवार के दिन अगर आप तुलसी का एक विशेश उपाय अपनाएंगे तो धन लाब के नए रास्ते खुलेंगे चमक जाएगी किस्मत सुनने लगेंगे मा लक्षमी आपकी पुकार धन पैसों से भर जाएगी तेरी तुलसी का उपाय महाकरगर उपाय करने से आपकी किस्मत रातों रात चमक जाएगी धन प्राप्ती के लिए आपको गुरुवार के दिन के तुलसी का यह विशेश उपाय अवश्य करना चाहिए भगवान विश्णु को प्रसन्न करने के लिए गुरुवार के दिन स्नान के बाद तुलसी की जड़ को कच्चे दूढ से सीचना चाहिए इसका मतलब है कि तुलसी में कच्चा दूढ चढ़ाना चाहिए इसके बाद शाम के समय तुलसी के पौधे के पास घी का दीपक जलाना चाहिए मान्यता है कि ऐसा करने से तुलसी माता प्रसन्न होती है और तुलसी को मा लक्ष्मी का रूप माना गया है इसलिए तुलसी को प्रसंद करने घर में मा लक्षमी का वास होता है, धन प्राप्ती का आशिरवाद मिलता है गुरुवार के दिन ध्यान रखें ये बातें अगर आप गुरुवार का वरत कर रहे हैं, तो तुलसी पूजा करते समय ध्यान रखें की पूजा के दौरान पीले रंग के वस्त्र धारण करें इससे आपकी हर मनोकामना पूर्ण होगी गुरुवार के दिन वरत करने वाली महिलाओं को बाल नहीं धोने चाहिए और नहीं साबुन का इस्तिम्ना करना चाहिए इस दिन केले के पेड में जल चड़ाने से आर्थिक तंगी दूर होती है और धंधाने का लाब होता है घर की सारी समस्याएं दूर हो जाती है महिलाएं घर की कामना के लिए घर को सुख शांती देने के लिए तुलसी माता को खुश करने का चमतकारी उपाय करती है हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें कमेंट में हर हर महादेव जरूर